बिहार में लगतार बढ़ रहें कोविड-19 के मामले में इजाफा देखा जा रहा है मुंगेर, पटना, नालंदा और सिवान के बाद सासारा में लगतार कोरोना प्रभावितों की संख्या बढ़ती जारी है बिहार सरकार के स्वास्थ मंत्राले द्वाला जारी किये गये आंकडों के नुसार बिहार में COVID-19 प्रभावित वेक्तियों का आंकड़ा 346 महुच गया है वहीं बीते दिन बिहार में प्रभावित वेक्तियों के मिलने का आंकड़ा सबसे ज्यादा देखने को मिला है आनन्फारन में विहार सरकार ने सर्वेक्षन की प्रक्रिया को और तेज करने की अपील किये साथी सानिटाइजेशन के काम को भी तेज करने को कहा है मुखे मत्री नितीश कुमार ने की कोटा से चात्रों को वापस बुलाने के लिए केंदर सरकार की गाइडलाइन में बदलाव की मांग इसलिए पहले केंदर सरकार द्वारा ज़ारी के गाइडलाने के संभाबना बनेगी बैंक ओफ बरोधरा के सभी स्टाफ की आई कोरोना रिपोर्ट पत्नासित बैंक ओफ बरोधरा के एक करमी में COVID-19 पॉजिटिफ पाये गया था जिसके बाद उस बैंक में काम करने वाले सभी कर्मचारियों के सामपल की जाच के लिए भीजा गया था जिसके बाद अब उनकी इलाके में रहने वाला था उसी को ध्यान में रखते वे पटेर लगर को भी बंद कर दिया गया है बंद के बीच बिहार में विशेश आर्थिक पैकेज की मांग उठी COVID-19 के बढ़ते माहॉल के बीच बिहार में विशेश आर्थिक पैकेज की मांग उठाई गई है जिसके तहत उन्होंने मीडिया हाउस से बाचीत की दौरान कहा कि कोरोना के इस माहौल में बिहार में रोजगार मोहया करवाने के लिए राजी को विशेश आर्थिक पाकेज की जरूरत है लिहाजा केंद्र सरकार विशेश आर्थिक पाकेज का एलान करें वैशाली में COVID-19 पॉजिटिव महिला मिलने से बना अफरात अफरीका माहौल वैशाली के बिद्वपुर में COVID-19 पॉजिटिव महिला मिलने के बाद इलाके में अफरात अफरीका माहौल है बही प्रशास्तिक महका में भी जाच की मुहीम को तेज करने की पहल की गई है वही COVID- 19 प्रभावित विक्ति के मिलने के बाद ही ततकाल 3 किलोमीटर के दाइरे में आने वाले गाउं को बंद कर दिया गया है और इसके दाइरे में किसी को भी अंदर बाहर जाने से रोक दिया गया है जिसके बाद गाउं के बॉर्डर को बांस और बल्ले से घेर दिया गया है और आज सुनवाई करने की नई तारीक जारी की है इतना ही नहीं वहाई जस्टिस हेमन कुमार श्रिवास्तव की खनपीर के अधिवक्ता आजे कुमार ठाकोर ने केंदर सरकार को जवाब देने के लिए आज तक की महलत दी है पिष्टिस सुनवाई के दौरान ही पटना हाई कोट ने केंदर और राजसरकार से इस मुद्धे पर जवाब मांगा था जो इसके तहित कोट ने के असाफ कर दिया था कि जब सफीराज अपने छात्रों को वापस बुलवा रही है तो बिहार को वापस बुलाने में क्या परिशानी हो रही है मुख्यमंत्र नितीश कुमार ने प्रधानमंती नरेंदर मोदी से की मांग बीदर दिन प्रधानमंती नरेंदर मोदी के साथ में भिनराजों के मुख्यमंत्रों के साथ हुई बैठक में कि बिहार के छात्र को कोटा से वापस बुलाने की मांग पर भी विचार विमर्श किया जा रहा है। बिहार में 1700 से ज्यादा पदो पर रिक्तियों के आविधन की आखरी तारिक बढ़ी आगे। कोविड-19 के मामले मुंगेर में लगातार बढ़ें। कोविड-19 के मामले मुंगेर में लगातार बढ़ें। बिहार के मुंगेर जिले में लगातार कोविड-19 के मामले सामने आ रहे हैं। मुंगेर के बाद सबसे ज़्यादा प्रभावितों की संख्या में नालन्दा देखा गया है RBI ने बिहार सरकार को दी रहात RBI ने बिहार सरकार को रहात देते वे सिकिंग फंड में रेंज चुकाने के लिए 1000 करूर की राशी दी है खबरों की माले तो अगर RBI ये अपनी तरफ से यह राशी महया नहीं करवाती तो भिहार सरकार को अपने राज़कोश राशी में से ये राशी देनी पड़ती जिससे कि अब सरकार आने वाले दुनों में राश्ट्रिय एवं विकासकारियों पर खर्च कर सकेगी इसकी जानकारी उपमुखिमंत्री शुषिक लुमार मोदी ने दी है जिसके तहत उन्होंने कहा है कि 2009 में सिंकिंग फंड के गठन के बाद राज़सरकार पहली बार इसकी बयाज राशी को अपयोग लोकरिन की किष्ट चुकाने के लिए कर रही है CRPF के हवाले से किया गया COVID-19 होट स्पोट थै सासरामे प्रभावित मिले सभी इलाकों में CRPF को लगाए गया है वाई सासरामे COVID-19 के संक्रमित मरीजों की संख्या काफी जादा बढ़ चुकी है उस इलाके को पूरी तरीके से बंद कर CRPF के हवाले कर दिया गया है जिसके बाद होट स्पोट इलाके में किसी विव्यक्ति के बाहर निकलने पर अब उसकी खैर नहीं रखी जा रही है CRPF के जवान लगातार गश्ट कर रहे है बिहार में 33,000 सिक्षकों की बहाली अगले महीने से होगी शुरू बिहार सरकार जल्द ही बिहार में 33,916 सिक्षकों की बहाली प्रक्रिया शुरू करने जारी है सिक्षा विभाग नियुक्ति प्रक्रिया शेडिल जारी करते वे इस बात की जानकारी दी है कि अगले महीने से बहाली की प्रक्रिया को शुरू कर दिया जाएगा खबरों के माने तो नवंबर में होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्दे नजर अचार सहीता लागू होने से पहले 2950 अपग्रेट माधमिक और उच्छ माधमिक विद्यालोय में सिक्षक के नियुक्ति प्रक्रिया सुनिशित करने के लिए फैसला लिया गया है कोविड-19 की रोगथाम को लेकर प्रदेश में डोर-टो-डोर स्क्रीनिंग की प्रक्रिया जारी बिहार में लगतार कोविड-19 के बढ़ते मामलों को देखते वे सरकार ने हाली में डोर-टो-डोर स्क्रीनिंग की प्रक्रिया को तेजी से शुरू कर दिया और अब तक कुल मिला कर 73,83,000 घरों में सर्वेक्षिन किया जा चुका है यह जानकारी बिहार सरकार के स्वास्तमत्री मंगल पांडे द्वारा दी गई है बिहार में मन्रेका के तहट 6,000,000 से अधिक मजदूरों को काम दिया गया है बीते एक हफ़ते में सूबे में 7,971 पंचायतों में मन्रेका के तहट काम शिरू कर दिया गया है जिसके बाद काम मिलने वाले मजदूरों की संख्या जारी की गई है ग्राम विकास विभाग नहीं अध्यान रखाय कि जल संग रक्षन सूच में सिचाई तह पारंप्रिक जल शोतों का जिर्नोधार की संबंधी योजनाओं पर काम अधिक से अधिक हो जिसे की ज्यादा से ज्यादा मजदूरों की आवश्रकता हो साथी मजदूरों की साहेता भी हो सके महिमन में सभी मजदूरों को पैसे मिलने में भी देरी ना हो इसकी जिम्मेदारी सभी जगे उप्विकास आयुक्त को सौप दी गई है अप्रेल के अंतक साथ जिलों में हो सकती है बारिश अप्रेल महीने के अंतक बिहार के साथ जिलों में बारिश होने की संभावना जताई गई है विभाग की माने तो बिहार के सारन जमूई भोजपूर्च अमपारन जिले में बारिश की कारण 12 लोगों ने जान गवाई थी वहीं आने वाले दिनों में भी बारिश होने की संभावना जताई गई है मौसम की जानकारी देने वाली एजेंसी स्काइमेट का कहना है कि पूरे उतर पशिम भारत में प्री मौनसून सीजन में 1 मार्ज से 25 अपरेल के बीद सामाने से 41 फीस दी जादा बारिश की रिकॉर्ड की गई है और यही कारण है कि आने वाले दिनों में बिहार के कुछ जिलों में बारिश होने की संभावनाय बढ़ गई है इतना ही नहीं मौसमें भागने यह भी साफका है कि बिहार में इस हफ़ते भी बंगाल की खारी से आ रही नमी को लेकर हवाई चलेंगी और यही कारण है कि अप्रेल के अंत में प्री मौनसुन बारिश होगी लालुयादव ने मुख्यमंत्री नितीश कुमार पर कसा तंच बिहार के पूर्व प्रिसाद यादव ही नहीं विपक्षी दल के कईनेताओं ने मुख्य मत्री नितिश कुमार के स्टांड की आलोचना किया है विपक्षी दलों का कहना है कि सरकार इस तरह से पेशारी जैसे बाहर फसे मजदूरों से उनका कोई रिष्टान आता ही नहीं है COVID-19 को ले बीहार के मुख्याओं को मिली बड़ी जिम्मतारी पत्ना में दूसरी जगह से आकर योगदान देने वाले कर्मियों को अब COVID-19 का करवाना होगा जाज। अब उनका पत्ना आना शुरू हो गया है ऐसे में हर किसी की जाज करवाना आवश्यक है। प्रभावित होनी की आशांका और ज्यादा बढ़ गए है। पर पड़ोस के छात्रों को पढ़ाना शुरू किया है। तेजस्वियादव बस कोटा के छात्रों के नाम पर राजनीती करने में जुटे हैं। अगर उन्हें सच में छात्रों की चिंता है तो उन्हें तो सरकार के साथ मिलकर लोगों की मदद करने चाहिए। लेकिन उन्हें COVID-19 के इस माहौल में राजनीती सूज रही है। तेजस्वारी नहीं कर रहे थे बलकि उनके पीछे उनकी बेटी जीवा भी मौझूद थी। आपको बता दे महेंदर सिंग्धोनी राची में ही परिवार के साथ सिमरिया सित्थ फार्म हाउस में इस्तम में बिता रहे हैं। अपनी गाड़ी में बैठने को मिस कर रही सुनाक्षी सिनहा ने किया अपना मन पूरा। कार के अंदर बैठे देखा जा सकता है। की छूट भी मिलेगी लेकिन यहां ओफर सिर्फ स्वास्तकर्मी और कोरोना वारियर्स के लिए ही है। इसके लाव हमारी टीम को और भी लोगों की जवाब अच्छे लगे। मगर समय के आभाव की कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज की सवाल के और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके अनुसार बिहार सरकार को कोटा में फसे चात्रों को वापस बुलाना चाहिए या नहीं अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बता है इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही अगर चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले और अगर आप ये वीडियो हमारे फेस्बुक पर देखरें तो उस वीडियो को लाइक करें और जादर जादर शेयर करें धन्यवाद